वह शादीशुदा थी, लेकिन उसके बावजूद उसकी प्रेम कहानी चल रही थी। वो भी एक लड़के से नहीं, दो लड़के से नहीं, बल्कि तीन लड़कों के साथ चल रही थी और वो उन तीनों से संबंध बनाती थी, अलग अलग मिलती थी, अपने घर बुलाती थी, सब कुछ ऐसा ही चल रहा था। लेकिन हद तब पार हो जाती है, तब वो एक दिन बोलती है कि आज तीनों की तीनों को एक साथ घर आना है और तुम तीनों ही मेरे साथ जो चाहो वो कर सकते हो। और वो तीनों के साथ संबंध बनाती है, लेकिन संबंध बनाने के बाद कुछ ऐसी घटना होती है कि तीनों मिलकर एक कत्ल कर देते हैं। कत्ल होता है, फिर कत्ल के बाद इस घटना का खुलासा होता है और महिला ने शादीशुदा होते हुए भी तीन लोगों से अवैध संबंध कैसे बनाए और तीनों के साथ ही वो कैसे संबंध बना लेती थी। मतलब तीनों एक दूसरे को जानते थे, लड़ाई झगड़ा मारा पाट की काटी हो जाती है, लेकिन उन तीनों में ऐसा कभी कुछ क्यों नहीं हुआ। ढेर सारे सवाल और इस कहानी को जब आप शुरू से सुनेंगे कि आखिर कत्ल किसका हुआ तो आप दांतों तले उंगलियां दबा लेंगे। तो चलते हैं और जानते हैं इस घटना को शुरू से लेकर आखिर तक, वीडियो को आगे पीछे स्किप ना करें। तो चलते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम माज है, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे, सुरक्षित होंगे। और इससे पहले वाली वीडियोस में जिन जिन लोगों ने कमेंट्स किए हैं, मैं उनके कमेंट्स को वीडियो के आखिर में पढ़ूंगा, तो वीडियो के आखिर तक बने रहें। तो बात करते हैं घटना की। घटना आज की जो है वो उत्तर प्रदेश की है, उत्तर प्रदेश के कानपुर की। और कानपुर का जो देहात इलाका है वहीं का एक गांव है मनकापुर गांव। मनकापुर गांव में 26 जुलाई की सुबह जैसे ही होती है तो गांव के लोग अपने अपने कामों पर निकलते हैं, लेकिन उसी बीच कुछ लोगों की नज़र पड़ती है कि एक बाइक जो रोड है, कच्चा रास्ता है, वहीं पर एक बाइक पड़ी हुई है और बाइक के पास एक शख्स पड़ा हुआ है। लोग जाकर देखते हैं तो शख्स मर चुका था, उसकी सांसें रुक चुकी थी। जाहिर सी बात है कि रात के टाइम ही ये शख्स यहाँ पर मरा होगा। सबको लगता है कि शायद ये शख्स बाइक लेकर जा रहा होगा, एक्सीडेंट हुआ है, तब गिरने की वजह से इसकी मौत हुई है। गांव में खलबली मच जाती है कि कोई शख्स मरा हुआ पड़ा हुआ मिला है, कौन है कौन है। जब ये बात गांव में फैलती है तो एक महिला रोती हुई, पीटती हुई, गिरती पड़ती, भागती हुई आती है और महिला आकर अपना सर पीट कर रोने लगती है, क्योंकि वो महिला का वो शख्स जो मरा हुआ था वो उसका पति था। पति का नाम गुरुचंद्र था और जो महिला थी उसका नाम पूजा था। फौरन जो पुलिस थी, पुलिस को सूचना दी जाती है, पुलिस मौके पर पहुंचती है। सबको यही लग रहा था कि जो गुरुचंद्र था ये शराब पीने का आदी था और रोज़ाना शराब पीता था। पत्नी भी यही बोल रही थी कि मैं इनसे मना करती थी शराब ना पिएं, देख लो क्या हो गया ये सब। अब पुलिस को लगता है, गांव वालों को सबको यही था कि एक्सीडेंटली डेथ है। जो बॉडी थी उसको उठाया जाता है और जैसे नॉर्मल होता है पोस्टमार्टम के लिए लाश को भेज दिया जाता है।
लाश लाश पोस्टमार्टम के लिए चली गई थी और वहीं किसी ने कोई कार्रवाई की बात नहीं की थी, किसी को कोई शक नहीं था। लेकिन उसी बीच जो गुरुचंद्र का बड़ा भाई है राजकुमार, वो पुलिस थाने में पहुंचता है और पुलिस से बोलता है कि सर, मेरे भाई की मौत एक्सीडेंट वगैरह में नहीं हुई है, शराब पीने की वजह से नहीं हुई है, बल्कि उसको मारा गया है, उसकी हत्या की गई है। और जो हत्या की है वो जो मेरी भाभी हैं, मेरे भाभी का प्रेमी है जिसका नाम शिवम है, और जो एक और प्रेमी है गुलाब सिंह, इन लोगों ने और विष्णु, इन लोगों ने मेरी भैया की हत्या की है। इन लोगों के ऊपर मुझे शक है। लेकिन पुलिस बोलती है कि अभी तुम जाओ, पहले पोस्टमार्टम रिपोर्ट आएगी, उसके बाद कुछ पता चलेगा कि आखिर मौत कैसे हुई है, पहले कैसे शक कर लें। लेकिन जैसे ही पोस्टमार्टम रिपोर्ट आती है तो पता चलता है कि जो ये गुरुचंद है इसने शराब पी थी और शराब पीने के बाद ये शराब के नशे में था जब इसकी मौत हुई है, और मौत गला दबाने की वजह से हुई है। लेकिन शरीर पर एक भी निशान नहीं है और जाहिर सी बात है पुलिस को शक भी पहले ही था, क्योंकि अगर बाइक का एक्सीडेंट होता है तो शरीर पर घिसट पड़ती है, गाड़ी घिसट जाती है, लेकिन ऐसा कोई निशान नहीं था। पुलिस का शक यकीन में बदल चुका था कि जो कुछ हुआ है वो हत्या की गई है। अब पुलिस पूजा की कॉल डिटेल्स चेक करती है, पूजा के नंबर की जांच करती है कि पूजा हो सकता है अपने प्रेमी से बात करती हो, कौन प्रेमी है, क्या है। तो पूजा की कॉल डिटेल्स चेक करने पर पता चलता है कि पूजा ने उस दिन किसी से बात नहीं की और ना ही पूजा किसी से बात करती है। अब पुलिस भी हैरान कि भला अगर पूजा की प्रेम कहानी सच में चल रही होती तो पूजा किसी ना किसी से बातचीत करती, लेकिन पूजा तो किसी से बात नहीं करती। दूसरी तरफ जो गुरुचंद्र के बड़े भाई ने जो नाम बताए थे शिवम और गुलाब सिंह और विष्णु, पुलिस इनके नंबर की डिटेल्स निकालती है कि आखिर ये लोग किससे बातचीत करते हैं और उस रात इनकी बातचीत हुई थी या नहीं हुई थी। पुलिस जब कॉल डिटेल्स चेक करती है तो गुलाब सिंह की एक नंबर पर बार बार बात हो रही थी और उसी नंबर पर शिवम भी बात करता था, विष्णु भी बात करता था और वो नंबर फिलहाल में बंद था। पुलिस उस नंबर के बारे में पता करती है कि वो नंबर किसका है और कौन चला रहा है, तो पता चलता है कि वो नंबर पूजा का है और पूजा के पास वो सिम है, लेकिन फ़िलहाल में वो सिम बंद है। और जिस दिन हत्या हुई है 26 जुलाई को, उस दिन ये सिम चालू थी और उस दिन इस नंबर पर बातचीत बराबर हुई थी। पुलिस फौरन तीनों आरोपियों को गिरफ्तार कर लेती है और पूजा को भी गिरफ्तार कर लेती है। मतलब पुलिस का शक अब पक्का हो चुका था। और जब पुलिस सख्ती से पूजा से पूछताछ करती है कि आखिर तुमने ये मौत की प्लानिंग कैसे रची और ये तुम्हारे प्रेमी हैं, इन लोगों ने हत्या कैसे की, पूजा से पूछा जाता है तो पूजा टूट जाती है। जाहिर सी बात है टूटने का ऑप्शन है, क्योंकि पूजा के पास एक अलग से सिम थी, वो सिम का नंबर किसी को नहीं पता था, उसी सिम से पूजा प्रेमियों से बातचीत करती थी। अब पूजा से जब पूछा जाता है तो पूजा बताती है कि जो मेरा पति था गुरुचंद, इससे शादी को 12 साल हो चुके हैं और शादी के बाद से ही ये शराब पीता था और शराब पीने के बाद वापस जब घर आता रात के टाइम तो मुझे ये मारता पीटता, मेरे पास जो भी पैसे होते छीन कर ले जाता। कई सालों से, मतलब 12 साल से मैं इसको ऐसे ही भुगत रही हूँ। इसने कभी मुझे प्यार नहीं किया, हमेशा ज़िंदगी भर इसने मुझे मारा और मैं हमेशा प्यार की तलाश में रही और प्यार की तलाश में रहने की वजह से ही और एक साल पहले ही मेरी नज़र गांव के युवक पर पड़ती है जिसका नाम शिवम है। शिवम की आंखें मुझसे मिलती हैं, शिवम मुझे देखता है और उसके बाद मैं शिवम को अपना नंबर दे देती हूँ। हम लोगों की फ़ोन कॉल पर बातचीत होती है। शिवम मुझे वो प्यार देता है जो 12 सालों में कभी मेरे पति ने मुझे नहीं दिया, कभी मेरे पति ने मुझसे I love you नहीं बोला, लेकिन शिवम मुझे दिन में 100 बार I love you बोलता था, प्यार से किस देता था और वो भी कभी कभार मेरे साथ संबंध बनाता था। लेकिन मेरा पति हर रोज़ मेरे साथ संबंध बनाता, लेकिन फिर भी उसने 12 सालों में मुझे वो प्यार नहीं दिया। ये प्यार मिलने के बाद मैं शिवम के प्यार में डूब जाती हूँ और शिवम के साथ भाग कर कर्नाटक चली जाती हूँ। कर्नाटक में पहुँचती हूँ, शिवम के साथ वहीं पर रहती हूँ। अपने पति को छोड़ दिया था, शिवम के साथ वहाँ रहती थी, लेकिन 2 महीने तक मैं साथ रहती हूँ। शिवम को अपने परिवार की याद आती है। शिवम बोलता है कि चलो वापस गांव चलते हैं और फिर मेरे पास भी कोई काम नहीं था, शिवम के पास कोई काम नहीं था, तो इसलिए हम लोग वापस 2 महीने के बाद गांव आ जाते हैं और फिर दोबारा से मैं अपने पति के साथ रहने लगती हूँ। लेकिन अब पति शराब पीकर आता था और शिवम को जब भी शिवम दरवाजे से बाहर से निकलता तो उसको गाली गलौज करता और बुरी बुरी बातें करता था। ये सिलसिला बराबर चल रहा था, लेकिन वक्त गुजरता गुजरता है और उसके बाद मेरी नज़र पड़ती है विष्णु पर। विष्णु से मेरी नज़रें मिलती हैं। विष्णु से जब मैं बातचीत करती हूँ तो विष्णु भी मुझे ढेर सारा प्यार देता है। अब मेरी खुशी दोगुनी हो चुकी थी, पहले शिवम और अब विष्णु, दोनों मुझे प्यार कर रहे थे, लेकिन दोनों को एक दूसरे के बारे में कुछ नहीं पता थी। मेरे दो प्रेमी हो चुके थे, मैं इनसे मैं दिन भर बातचीत करती थी और फिर कुछ वक्त गुजरता है और फिर मेरी नज़र पड़ती है जो मेरा चचेरा देवर है गुलाब सिंह, जो मेरे घर पर आता था, फिर वो मेरा प्रेमी बन जाता है। मेरे तीन प्रेमी थे, तीनों से मेरा वैध संबंध चल रहे थे। तीनों को मैं एक एक कर कर अपने घर बुलाती थी, संबंध बनाती थी, सब कुछ बिल्कुल ठीक चल रहा था। लेकिन उसी बीच जो मेरा देवर है गुलाब सिंह, उसके बारे में भी मेरे पति को पता चल जाता है और जो मेरा प्रेमी विष्णु है उसके बारे में, तीनों प्रेमियों के बारे में मेरे पति को पता चल चुका था। वो मुझे हद से ज़्यादा मारता था, पहले कम मारता था लेकिन अब और ज़्यादा मारता था। मैं बहुत ज़्यादा परेशान थी, मैं तंग आ चुकी थी और ये पिटने की वजह से जब रो, रोज़ रात को आता तो मैं परेशान होती। इसी बीच वक्त गुजरता जाता और एक दिन ऐसा आता है कि जो तीनों प्रेमी थे उनको एक दूसरे के बारे में पता चल जाता है कि तीनों की ही प्रेम कहानी पूजा से चल रही है। वो तीनों पूजा से लड़ते हैं, झगड़ते हैं, लेकिन पूजा फाइनल बोलती है कि मैं अपने पति से परेशान हूँ, इस वजह से मैं तुम लोगों से बातचीत करती हूँ। अगर तुम में से किसी को दिक्कत है तो वो मेरे साथ प्रेम कहानी अवैध संबंध ख़त्म कर दे, अलग हो जाए, और जिसको मेरे साथ रहना है वो रह सकता है, लेकिन मैं तीनों के साथ रहूँगी, खुश रहूँगी। तुम तीनों से मेरी कोई शादी तो होनी नहीं है, बस मैं तुमसे बातचीत करती हूँ, एंजॉय करती हूँ, तुम्हें दिक्कत क्या है? अगर तुम सच में मुझसे प्यार करते हो तो मुझसे शादी करना कोई चाहता है तो बता, मैं उससे ही शादी कर लूँगी, बाकी दोनों को छोड़ दूँगी। लेकिन तीनों बोलते हैं कि हम में से किसी को तुमसे शादी नहीं करनी, हम भी सिर्फ तुमसे एंजॉय करते हैं, मज़े लेते हैं। पूजा मान जाती है, बात ख़त्म हो जाती है। अब पूजा के तीनों प्रेमियों को पता थी, अब वो कभी-कभी तीनों प्रेमियों को अपने घर बुला लेती थी। और एक दिन जो बीस छब्बीस जुलाई से पहले, 20 दिन पहले ही 6 जुलाई को ये तीनों प्रेमियों को बुलाती है और तीनों प्रेमियों से बोलती है कि तुम जो चाहो वो कर सकते हो, लेकिन मेरी एक बात माननी पड़ेगी। तीनों प्रेमी मान जाते हैं और तीनों को पहले वो संबंध बनाती है और उसके बाद बोलती है कि देखो जैसे तुम आज आए हो, मैं चाहती हूँ तुम तीनों हर रोज़ ऐसे ही आओ, हम लोग मिलकर पार्टी वार्टी करें, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दिक्कत है तो मेरा पति है गुरुचंद, तुम उसको रास्ते से हटा दो, उसको ख़त्म कर दो बड़ी प्लानिंग से, ऐसा भी ना हो कि तुम पकड़े जाओ या मैं पकड़ी जाऊं। मैं चाहती हूं कि ऐसा कुछ हो जिसमें हम लोग पकड़े ना जाएं। अब ये लोग मान जाती हैं और 20 दिन पहले से प्लानिंग की जाती है कि आखिर क्या किया जाए। और प्लानिंग ये होती है कि इसके ऊपर जो गुरुचंद है इसके ऊपर नज़र रखी जाएगी, ये जब शराब पीकर आएगा, गाड़ी से आएगा, तो वहीं पर इसको गिराया जाएगा चलती गाड़ी से और फिर इसको मार दिया जाएगा। और ऐसा ही होता है 26 जुलाई की रात जब गुरुचंद शराब के नशे में बाइक लेकर आ रहा था तो इसको गाड़ी से गिराते हैं और तीनों मिलकर इसको वहीं पर मार देते हैं। और जो पूजा थी वो कॉल पर थी, मारने के बाद ये पूजा को फ़ोन करते हैं, बोलते हैं काम हो गया है, और फिर तीनों पूजा के घर पहुंचते हैं, उसके साथ संबंध बनाते हैं और वापस अपने अपने घर जाकर सो जाते हैं। इन तीनों को यकीन था, तो चारों को यकीन था कि पुलिस इनको नहीं पकड़ पाएगी क्योंकि इन्होंने ऐसी कोई गलती नहीं की। सबको लगेगा कि एक्सीडेंट की वजह से जो ये गुरुचंद है इसकी मौत हुई है और पुलिस नहीं पकड़ पाएगी, लेकिन इनको नहीं पता था पोस्टमार्टम रिपोर्ट और कॉल डिटेल्स, ये सब कुछ पुलिस छानबीन कर लेती है, पोस्टमार्टम रिपोर्ट से सब कुछ पता चल जाता है और इसी वजह से ये लोग पकड़े गए। लेकिन क्राइम को कितने भी शातिराना तरीके से किया जाए वो छिप नहीं पाता, वो सामने आ जाता है और इंसान पकड़ा जाता है, मतलब क्रिमिनल पकड़ा जाता है। आप इस घटना पर क्या बोलेंगे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अब बात करते हैं उन लोगों की जिन लोगों ने इससे पहले वाली वीडियोस में कमेंट किए थे, उनके कमेंट्स को पढ़ते हैं। अगर आपने अभी तक कोई कमेंट्स नहीं किया है तो जल्दी से नीचे जाएं, अपना नाम लिख दें, आप कहाँ से हैं, कब से मेरी वीडियोस देख रहे हैं, फिर मैं आपके कमेंट्स को भी पढ़ूंगा। तो जल्दी से नीचे जाएं, अब कमेंट्स को पढ़ते हैं। तो ये कमेंट किया है विजय कुमार ने, माज भाई कहानी सुनते हुए बहुत दुख हुआ, जो ये क्राइम की कहानियाँ होती हैं। मैं पाकिस्तान सिंध से हूँ और मेरा नाम है विजय कुमार। अच्छा विजय भाई, और ये बोल रहे हैं, भाई मेरा नाम रवि हैडो है और मैं नागपुर से हूँ। भाई जो आप कहानी सुनाते हो वो हमेशा सच्ची होती हैं और हमें और आपकी कहानी से बहुत कुछ सीखने को मिलता है। आप हमेशा खुश रहें। तो रवि भाई आप भी खुश रहें कि आपने मुझे दुआएं दी और जितने भी मेरे सब्सक्राइबर हैं सब लोग खुश रहें। जो फ़िलहाल में ये वीडियोस को सुन रहे हैं वो खुश रहें। और अब दूसरा कमेंट पढ़ते हैं। ये बोल रहे हैं हमारा भी नाम ले दिया करो भैया, मैं विजय हूँ मदेशिया खजानी से और आपका वीडियोस बहुत अच्छा होता है। शुक्रिया भाई विजय विनय भाई। और और ये बोल रहे हैं अस्सलाम वालेकुम माज़ भाई, आप कहाँ चले गए थे? आपकी वीडियो इतने दिन से नहीं आ रही थी, हमें आपकी वीडियोस का इंतज़ार था। मेरा नाम रफ़ीक है। भाई मैं कहीं नहीं गया था, बस वीडियोस बनाने का टाइम नहीं मिल पाता, इस वजह से नहीं बना पाया था। लेकिन अब बराबर वीडियोस आएंगी, डेली वीडियोस आएगी आएगी, चाहे कुछ भी आए लेकिन आएगी। और आप लोग कैसे हैं ये भी बताइए कमेंट बॉक्स में। ये बोल रहे हैं मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ आप सलामत रहें, मेरा नाम तारिक है और बरेली ज़िले से हूँ। तो शुक्रिया तारिक भाई, और आप भी खुश रहें। मेरी दुआ है कि अल्लाह आपको खुश रखे और हमारे ढेर सारे सब्सक्राइबर को भी खुश रखे और उनको बचा कर रखे, कोई भी परेशानी से अल्लाह बला से बचा कर रखे। और ये बोल रहे हैं मैं संजीव कुमार हूँ, अच्छे वीडियो बनाते हो, आपकी बहुत अच्छी लगती हैं, ज़िला भिंड मध्य प्रदेश से हूँ मैं। शुक्रिया भाई। तो फ़िलहाल में ये वो कमेंट थे जिससे पहले वाली वीडियोस में लोगों ने किए थे। अगर आप चाहते हैं मैं आपके कमेंट्स को पढ़ूँ तो जल्दी से नीचे जाएं और एक कमेंट्स कर दें। अगली वीडियो में मैं आपके कमेंट्स को पढ़ूँगा, आपका नाम लूँगा। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए ख्याल रखें।